नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। balvikash के एक नए वीडियो में आपका फिर से स्वागत है। ये पेडागॉजी का दूसरा वीडियो है, इससे पहले एक वीडियो हम बना चुके हैं। अगर आपने वो नहीं देखा है तो उसको हमारी प्लेलिस्ट सीटेट की है, उसमें से जाकर देख लीजिए। आज हम टॉप 25 प्रश्न लेकर आए हैं जो कि पीवाईक्यू हैं, यानी कि सीटेट में पिछले पाँच वर्षों में पूछे गए हैं। साथ में आज हम एक इम्पॉर्टेंट स्ट्रेटजी को भी रिजॉल्व करेंगे, वो है कीवर्ड की सहायता से पेडागॉजी के प्रश्नों को हल करना, यानी कि क्वेश्चंस में कीवर्ड पकड़ना और फिर उनसे आंसर को आइडेंटिफाई करना, ये भी इस वीडियो में देखेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, छात्र केंद्रित शिक्षा शास्त्र की क्या योग्यता, क्या विशेषता है? ठीक है, छात्र केंद्रित, तो छात्र केंद्रित पेडागॉजी होती ही है, पहली बात ये ध्यान रखिए, क्योंकि जो अब एजुकेशन सिस्टम है उसमें पेडागॉजी जो है वो चाइल्ड ओरिएंटेड है, है, ठीक है। तो इसमें क्या है, ऑप्शंस है यंत्रवत याद करना, योग्यता के आधार पर विद्यार्थियों को नामांकित करना तथा वर्गीकरण करना, केवल पाठ्य पुस्तकों पर निर्भर होना, बच्चों के अनुभवों को प्रमुखता देना। तो ध्यान रखना है आपको कि जो छात्र केंद्रित है, इस तरीके से आपको सबसे पहले कीवर्ड्स पे गोला बना लेना है, जो मेन कीवर्ड होगा या उसके नीचे अंडरलाइन कर लेनी है, ठीक है, क्वेश्चन में। फिर आपको एक एक करके आंसर को पढ़ के, जैसे मैंने पढ़े थे, फिर आपको आंसर्स को एलिमिनेट करना है। एलिमिनेट मतलब जो गलत आंसर है उनको हटाते जाना है और फिर आप राइट आंसर तक बहुत आसानी से पहुँच सकते हैं। तो जैसे इसमें पहला ऑप्शन है यंत्रवत याद रखना। यंत्रवत होता है मैकेनिक्स, मैकेनिक्स की तरह एक तरीके से याद रखना, ठीक है, तो ये गलत है। याद करना, रटाना पेडागॉजी में हमेशा गलत शब्द है, तो ये बातें ध्यान रखिए जो मैं वर्ड एक एक बोल रहा हूँ। याद करना, रटाना निगेटिव वर्ड है, कभी भी आंसर सही नहीं होगा, ठीक है, सिखाना सही है, ठीक है। तो योग्यता के आधार पर विद्यार्थियों को नामांकित करना तथा वर्गीकरण करना, समावेशी शिक्षा में बच्चों का वर्गीकरण नहीं किया जाता, ये नोटेड पॉइंट याद रखिए, तभी आप आंसर कर पाएंगे। तो ये गलत हो गया। केवल पाठ्य पुस्तकों पर निर्भर होना, केवल यहाँ पर वर्ड आ गया, केवल पाठ्य पुस्तकों पर निर्भर होना नहीं, एनवायरनमेंट से भी बच्चा सीखता है, पास पड़ोस से भी सीखता है, सिर्फ बच्चों सिर्फ पुस्तकों पर निर्भर नहीं होना है, तो ये भी गलत हो गया। बच्चों के अनुभवों को प्रमुखता देना, तो ये बिल्कुल सही है, जो बच्चा सीख रहा है उसके अनुभवों को और जो पूर्व में उसने सीखा हुआ है उसके अनुभवों को प्रमुखता देना, तो ये सही आंसर होगा। आपको इसी तरीके से आंसर वहाँ पे सीटेट में, पेपर में एलिमिनेट करने हैं, तभी आप बहुत अच्छे से पेपर कर पाएंगे, अच्छे से अपने एग्जाम में नंबर ला पाएंगे। तो चलिए थोड़ा अपनी योग्यता को भी जांचिए, थोड़ा सा हम तेजी से करेंगे इस प्रोसेस के लिए, वरना वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दूसरा प्रश्न है, कक्षा में चर्चा के दौरान एक शिक्षक प्राय लड़कियों की तुलना में लड़कों पर अधिक ध्यान देता है। ध्यान रखना यहाँ किसका उदाहरण है, लड़कियों की तुलना में लड़कों पर अधिक ध्यान दिया जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ बॉयज़ गर्ल्स की बात हो रही है, लेकिन एक को कम करके एक को ज़्यादा फोकस किया जा रहा है, तो ये क्या होगा, जेंडर संबंधिता गलत है, जेंडर समरूपता इक्वलिटी गलत, जेंडर पक्षपात बिल्कुल सही है, जेंडर पहचान बिल्कुल गलत है, पहचान नहीं हो रही, पक्षपात हो रहा है, एक को ज़्यादा बढ़ावा देके दूसरे को कमतर आंका जा रहा है, तो सी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, ठीक है। इसी तरीके से आपको सवाल करनी है। ये सारे प्रश्न सीटेट में 2018 से 2022 तक पूछे गए हैं, तो ध्यान रखिए ये प्रश्न पूछे गए हैं, ठीक है। और इसी तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं, आप देखेंगे इनमें कुछ टाइप के प्रश्न रिपीट भी हुए हैं। तो प्रश्न नंबर तीन देखिए, शिक्षक बच्चों की जटिल अवधारणाओं की समझ को किस प्रकार सहज कर सकते हैं। ध्यान रखना, शिक्षक जो बच्चों की जटिल अवधारणाएं हैं उनको किस प्रकार सहज सिंपल कर सकते हैं, तो बार बार यांत्रिक अभ्यास के द्वारा, अभी मैंने बताया था ये आंसर गलत होगा। अन्वेषण एवं परिचर्चा के अवसर उपलब्ध करा के बिल्कुल सही है। अन्वेषण का मतलब है कि बहुत ज़्यादा खोज करने की प्रवृत्ति, अन्वेषण इन्वेंशन करने की प्रवृत्ति को बढ़ावा देना, डिस्कस करना, ये आंसर सही होगा। एक व्याख्यान देना प्राइमरी लेवल पे व्याख्यान गलत है, ध्यान रखना, लेक्चर नहीं होता है, लेक्चर तब दिया जाता है हायर एजुकेशन में। प्रतियोगितात्मक अवसरों की व्यवस्था करके, ये भी गलत है, ठीक है। प्रतियोगितात्मक अवसरों की व्यवस्था करके ये भी ऑप्शन गलत होगा, क्योंकि प्राइमरी लेवल पे ये इतना सुटेबल नहीं है, तो आंसर भी सही होगा। प्रश्न नंबर चार देखिए, बच्चों में जेंडर रूढ़िवादिता, ठीक है, एवं जेंडर भूमिका अनुरूपता को कम करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी पद्धति प्रभावशाली है, ठीक है। तो जो जेंडर रूढ़िवादिता है उसको कम करने के लिए कौन सी पद्धति प्रभावशाली है? ऑप्शंस हैं जेंडर पृथक खेल समूह बनाना, जेंडर पृथक बैठने की व्यवस्था करना, जेंडर पक्षपात के बारे में या पर, ठीक है, यहाँ पर पर चर्चा करना, जेंडर विशिष्ट भूमिकाओं को महत्व देना। तो इसका जो सही आंसर है वो है जेंडर पक्षपात के बारे में चर्चा करना, ठीक है। अगर जेंडर रूढ़िवादिता का मतलब होता है जो पूर्वाग्रह से विचार होते हैं, जेंडर जो हमारा पुरुष समाज है, पुरुष प्रधान समाज माना जाता है एक तरीके से, उस तरीके की अगर रूढ़िवादिता मन में है तो उसको ख़त्म करने के लिए, बॉयज़ गर्ल्स के डिफरेंस को कम करने के लिए, उनको एक समान, एक इक्वलिटी की बात समझाने के लिए आपको जेंडर पक्षपात पर चर्चा और उसके बारे में बात अवश्य करनी चाहिए। तो ये आंसर सही है। अलग बिठाना, पृथक करना, पृथक करना, ये तो और ज़्यादा जेंडर गैप को बढ़ावा देगा, कम नहीं करेगा, ठीक है। जेंडर विशिष्ट भूमिकाओं को, विशिष्ट भूमिकाओं को अगर महत्व देंगे तो एक को कम महत्व देंगे, जबकि हम कह रहे हैं सभी को समान महत्व दिया जाना चाहिए, तो सी ऑप्शन ही सही होगा। क्वेश्चन नंबर पाँच देखिए, रूही हमेशा समस्या के एक से अधिक समाधानों के बारे में सोचती है, यानी किसी कोई एक समस्या है और वो एक से ज़्यादा समाधानों के बारे में सोचती है। इसमें काफ़ी समाधान मौलिक होते हैं। रूही किन गुणों का प्रदर्शन कर रही है? अनम्य विचार गलत, ठीक है, अनम्य मतलब कठोर, ठीक है, कठोर विचारक गलत, आत्मकेंद्रित विचारक गलत, अपने बारे में नहीं, सृजनात्मक विचारक बिल्कुल सही है, क्रिएटिविटी है, उसका जो माइंड है वो क्रिएटिविटी से भरपूर है, ठीक है, वो क्रिएटिव गर्ल गर्ल है, ठीक है, तो वो बहुत ज़्यादा सोचती है, एक सॉल एक क्वेश्चन के कई सॉल्यूशन सोचती है, ठीक है, एक प्रॉब्लम के कई सॉल्यूशन सोचती है। और दूसरा मौलिक, तो ये कीवर्ड आ गए तो आप आसानी से समझ लेंगे मौलिक, ठीक है, कीवर्ड आ गया मौलिक तरीके से सोचना, सृजनात्मक क्रिएटिविटी, ठीक है, तो इसका सही आंसर होगा सी। छह नंबर क्वेश्चन देखिए, एक समावेशी कक्षा में, ठीक है, एक शिक्षक को विशिष्ट शैक्षिक योजनाओं को ध्यान रखना, इंक्लूसिव कक्षा में, ठीक है, समावेशी शिक्षा में एक शिक्षक को विशिष्ट शैक्षिक योजनाओं को सक्रिय रूप से तैयार करना चाहिए। तैयार करने के लिए हतोत्साहित होना चाहिए, गलत, हतोत्साहित निगेटिव वर्ड है और निगेटिव वर्ड वाले कोई भी आंसर सही नहीं होगा। तैयार नहीं करना चाहिए तो और ज़्यादा निगेटिव है, कभी-कभी तैयार करना चाहिए ये भी निगेटिव है। इसमें जो पॉजिटिव आंसर है वो सिर्फ ये है कि सक्रिय रूप से तैयार करना चाहिए, तो यही आंसर सही होगा। पॉजिटिव निगेटिव सेंस के भी आंसर इस तरीके से आपको आइडेंटिफाई करने हैं। क्वेश्चन नंबर सात देखिए, एक प्राथमिक विद्यालय की अध्यापिका बच्चों को एक प्रभावशाली समस्या समाधान कर्ता बनने के लिए किस प्रकार से प्रोत्साहित कर सकती है। ठीक है, एक प्राथमिक विद्यालय की अध्यापिका है जो बच्चों को प्रभावशाली समस्या समाधानकर्ता बनने के लिए किस प्रकार प्रोत्साहित कर सकती है। ऑप्शन है गलत उत्तरों को अस्वीकार एवं दंडित करके, फिर निगेटिव सेंस है बच्चों को अस्वीकार करना, उनकी बात को खारिज करना और उन्हें दंडित करना ये निगेटिव है, तो ये तो आंसर हो ही नहीं सकता। बच्चों को सहज रूप से अनुमान लगाने के लिए प्रोत्साहित करना ये पॉजिटिव है, तो ये होगा आंसर। लेकिन फिर भी एक बार हम देख लेते हैं और शेष आंसर कि प्रत्येक छोटे कार्य के लिए भौतिक पुरस्कार देना गलत, क्योंकि हर छोटे छोटे कार्य के लिए भौतिक पुरस्कार नहीं दिया जा सकता, बड़े कार्य हो उसके लिए पुरस्कार दिया जा सकता है। केवल प्रक्रियात्मक ज्ञान पर बल देकर गलत, एक रटा रटाए ज्ञान देकर नहीं किया जा सकता। जो सबसे सही आंसर है वो यही होगा, बच्चों को सहज रूप से अनुमान लगाने के लिए प्रोत्साहित करके। क्वेश्चन नंबर आठ, निम्नलिखित में से कौन प्राथमिक समाजीकरण का माध्यम है? तो दो तरीके से समाजीकरण है, एक प्राथमिक और एक द्वितीयक। तो ये प्रश्न हमेशा 2016 से मैं देख रहा हूँ, लगातार इसमें से एक प्रश्न आ रहा है, तो ये रट लीजिए, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है। प्राथमिक में आता है आपका परिवार, ठीक है, ध्यान रखिए जो परिवार है प्राथमिक में आता है, और पड़ोस, पास पड़ोस आता है, ठीक है, और सगे रिश्तेदार आते हैं, ठीक, सगे रिलेशंस आते हैं, ठीक है, ध्यान रखिए ये लोग आते हैं प्राथमिक समाजीकरण में। और जो विद्यालय है, ठीक है, और जो एनवायरनमेंट है विद्यालय के बाहर, वो आता है द्वितीयक। तो इसमें पूछा प्राथमिक समाजीकरण, तो देखिए विद्यालय, सरकार, मीडिया सारे गलत हो गए, सही आंसर हो गया परिवार। इसको याद कर लीजिए, ये प्रश्न बहुत बार आया है, 2016 से हर बार किसी न किसी माध्यम से आता है। नौ नंबर क्वेश्चन देखिए, प्रगतिशील शिक्षा में बच्चों को किस तरह से देखा जाता है? प्रोग्रेसिव एजुकेशन में बच्चों को किस तरह से देखा जाता है? फिर देखिए ऑप्शन, निष्क्रिय अनुकार, अनुकारकों के रूप में गलत, निष्क्रिय कीवर्ड देखिए, निष्क्रिय, निष्क्रिय गलत है, सेंस ही निगेटिव हो गया, तो ये आंसर होगा ही नहीं। सक्रिय अन्वेषकों के रूप में सही होगा आंसर, खाली स्लेटों के रूप में गलत है, छोटे वयस्कों के रूप में गलत है, ठीक है, आंसर होगा सही सक्रिय अन्वेषकों के रूप में। ऑप्शन नंबर सॉरी प्रश्न नंबर दस देखिए, एक प्रारंभिक कक्षा कक्ष में एक बच्ची अपने साथ जो अनुभव लाती है, ठीक है, आपको कीवर्ड देखना है, ठीक है, प्रारंभिक कक्षा कक्ष है, उसमें एक बच्ची है जो अपने अनुभव लाती है, उसकी क्या करना चाहिए, ठीक है, उसकी उपेक्षा करनी चाहिए। कीवर्ड देखिए, उपेक्षा तो निगेटिव कीवर्ड है, गलत। उस पर ध्यान नहीं देना चाहिए, ये भी निगेटिव है, उस पर ध्यान नहीं देना चाहिए, तो ये भी गलत। उन्हें शामिल कर उनका संचय करना चाहिए, बिल्कुल पॉजिटिव कीवर्ड है और ये सही होगा। उन्हें अस्वीकार करना चाहिए, देखिए तीनों ही गलत थे, पहला, दूसरा और लास्ट, सी सही था। तो बताइए इसमें क्या दिक्कत होती है, बच्चे फेल हो जाते हैं बार बार सीटेट में, क्या दिक्कत है, मैं कह रहा हूँ इसमें क्या कुछ प्रॉब्लम है।
तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, बच्चों को कक्षा में प्रश्न। आंसर देखिए बहुत आसानी से आएंगे। बच्चों को कक्षा में प्रश्न पूछने के लिए हतोत्साहित करना चाहिए, देखिए फिर निगेटिव आ गया, गलत है। पूछने की अनुमति नहीं देना चाहिए, गलत है। पूछने से रोकना चाहिए, गलत है। और तीनों का एक ही लगभग सेंस था तो तीनों ही गलत हैं। पूछने के लिए प्रेरित करना चाहिए, सही है, तो डी आंसर सही हो गया। ये प्रश्न और उत्तर कुछ मैंने सेट नहीं किए, ये सारे सीटेट में आए हुए हैं। आप 2018 से और अब तक के प्रश्न देख लीजिए, आपको यही प्रश्न मिलेंगे। ठीक है, मैंने कोई अपने पास से ना प्रश्न सेट किए हैं ना आंसर सेट किए हैं, ये सब पिछले बार के मैंने क्वेश्चन रखे हैं। सिर्फ जीन पियाजे, लेव वाइगोत्स्की जो cdp ऑप्शंस हैं उनको हटा के, क्योंकि उनकी मैं सेपरेट वीडियो बना चुका हूँ। ठीक है, तो उन वीडियो को देख लीजिए, अगर वो भी नहीं देखी है आपने, वो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, ज़रूर देख लीजिए। और इस तरीके की मैं वीडियो पर डे लाता हूँ, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा और हमारे टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उससे भी आपको सारी अपडेट्स मिलती रहेंगी। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर बारह। ये विचारधारा है कि सभी बच्चों को एक नियमित विद्यालय व्यवस्था में समान शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार हो। ये किसकी विचारधारा है कि सभी बच्चों को, ध्यान रखना, एक नियमित विद्यालय में समान शिक्षा प्राप्त हो, तो सभी बच्चों को समान शिक्षा, तो समावेशी शिक्षा। बताइए कुछ प्रॉब्लम है इसमें? ठीक है, आपको कीवर्ड पकड़ना है, सभी बच्चों को समान शिक्षा तो समावेशी शिक्षा हो गया, कुछ है ही नहीं इसमें। मुख्य धारा, विशेष शिक्षा, बहुल सांस्कृतिक शिक्षा, सब गलत। जब तक आप कीवर्ड नहीं पकड़ेंगे आंसर नहीं आएगा। प्रश्न नंबर थर्टीन देखिए, बच्चे प्रभावी रूप से सीखते हैं यानी इफेक्टिव रूप से सीखते हैं। ऑप्शन देखिए, वे पाठ्य पुस्तकों में दिए गए तथ्यों को याद करते हैं। मैंने कहा याद करने वाला कॉन्सेप्ट ही प्राइमरी लेवल पे फेल है, रटने वाला, याद करने वाला। वे श्यामपट्ट पर अध्यापक के द्वारा लिखे गए उत्तरों की नकल करते हैं। फिर वही बात, नकल करना, याद करना, रटना, ये कॉन्सेप्ट ही प्राइमरी लेवल पे फेल है, तो ये आंसर हो ही नहीं सकता। वे विभिन्न गतिविधियों एवं कार्यों में सक्रिय रूप से भाग लेते हैं, बिल्कुल आंसर सही है। शिक्षक कक्षा कक्ष में होने वाली सभी घटनाओं बच्चों को पूर्ण रूप से नियंत्रित करते हैं, गलत है। टीचर सबको बच्चों को कंट्रोल नहीं करता, एक बात ध्यान रखिए, यहाँ पर टीचर की भूमिका सुगम करता, सुविधादाता, फैसिलेटर की होती है, ना कि कंट्रोलर की। तो ये बात अपने मन में ध्यान रखिए, ये इस तरीके का प्रश्न भी आता है, तो इसका सही आंसर सी होगा। फोर्टीन नंबर देखिए, बच्चों की गलतियां, ठीक है, बार बार अभ्यास करने के लिए कहकर तुरंत सुधार देना चाहिए, गलत, तुरंत आप नहीं सुधार पाएंगे, ठीक है। अधिगम का एक भाग है, उन्हें विचारों में एक अंतर्दृष्टि देती है, बिल्कुल सही है, क्योंकि गलतियां अधिगम का एक भाग है, जैसे हेड टेल कॉइन्स के भाग होते हैं, डे नाइट, ठीक है, तो ये सारे क्या हैं, अधिगम का एक भाग है, प्रोसेस का एक भाग है सीखने का, ठीक है। अधिगम मतलब सीखने का एक भाग है, उन्हें विचारों में अंतर्दृष्टि देती है। जब गलत करता है बच्चा तभी सही पे पहुंचता है। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में महत्वहीन है, गलत।
जो गलतियां हैं वो महत्वहीन नहीं है, क्योंकि जब तक आप सफल असफल नहीं होंगे तब तक आप कभी सफल नहीं होंगे, ठीक है। ये स्टूडेंट्स पर, हर स्टूडेंट्स पर लागू होता है। प्रदर्शित करती हैं बच्चे कितने लापरवाह हैं, गलत, गलत है ये, ठीक है। गलतियां ये असफलता ये नहीं बताती है कि आप असफल हो गए हैं, बल्कि वो ये बताती है कि सफलता का प्रयास आपने मन से नहीं किया है, थोड़े मन से करिए। तो गलतियां क्या हैं, अधिगम का भाग हैं, लाइफ का पार्ट हैं, ठीक है। और अपने विचारों में एक अंतर्दृष्टि देती है, अंतर्दृष्टि मतलब सोचने की, समझने की क्षमता प्रदान करती है कि क्या गलत किया है, अब क्या नहीं करना है, क्या सही करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 15, सामाजिक आर्थिक रूप से वंचित पृष्ठभूमि से आने वाले बच्चों को कक्षा के माहौल की आवश्यकता होती है जो, यानी वंचित पृष्ठभूमि से, जो बैकवर्ड पृष्ठभूमि से, बैकग्राउंड से बच्चे आते हैं, उनको कक्षा में एक माहौल की आवश्यकता होती है जो उन्हें अच्छा व्यवहार सिखाता है, ये भी हो सकता है, ठीक है, क्योंकि ये पॉजिटिव है, ठीक है। उन्हें सांस्कृतिक और भाषा विज्ञान को महत्व देता है तथा उनका उपयोग करता है, ये भी हो सकता है। उनके भाषा की उपयोग को हतोत्साहित करता है ताकि वे मुख्य धारा की भाषा सीख सकें, हतोत्साहित करता है, इसलिए ये गलत हो जाएगा। बच्चों को उनकी क्षमताओं के आधार पर वर्गीकृत, तो वर्गीकृत वाला मैंने बताया गलत हो जाएगा। अब दो ऑप्शन रह गए यहाँ पे कि आपको कौन सा आंसर होना चाहिए, तो दो तो आपने एलिमिनेट कर दिए। यहाँ पे फिर से देखिए कि सामाजिक आर्थिक रूप से जो बच्चा है, सामाजिक आर्थिक दो कीवर्ड आ गए, ठीक है, और वंचित पृष्ठभूमि से आने वाले बच्चों को कक्षा में कैसा माहौल होना चाहिए, तो उन्हें अच्छा व्यवहार सिखाता है, ठीक है। ये गलत होगा, गलत तो नहीं होगा लेकिन इतना सुइटेबल नहीं है, क्योंकि जब सामाजिक आर्थिक पृष्ठभूमि की बात हो गई तो एक पृष्ठभूमि उसे और चाहिए, वो है सांस्कृतिक और भाषाई पृष्ठभूमि, ठीक है। तो अगर ये भी उनके लिए मिल जाए तो उनका पूरा सर्वांगीण विकास हो सकता है, तो इसलिए ये आंसर ज़्यादा सुइटेबल होगा, ठीक है। आपको इसी तरीके से करना है कि ऑप्शन जो एलिमिनेट हो सकते हैं उन्हें एलिमिनेट कीजिए, फिर सबसे बेस्ट आंसर देखना है आपको, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 16 देखिए, कक्षा में सृजनात्मक और प्रतिभाशाली बच्चों के लिए आवश्यक हस्तक्षेप निर्भर करता है, किस पर निर्भर करता है? शिक्षक द्वारा अनुकूलित और प्रेरक निर्देशन तरीकों के उपयोग पर, उन्हें अतिरिक्त समय दिए जाने पर, उनके प्रेरित स्नेही होने के नाते पर, उन्हें अन्य बच्चों को पटाने पढ़ाने, सॉरी यहाँ पे लिखा है पढ़ाने, ठीक है, ये गलत है, पढ़ाने की जिम्मेदारी पर। देखो ऑप्शन देख लेते हैं, डी से ही देखिए, चलो, उन्हें अन्य बच्चों को पढ़ाने की जिम्मेदारी पर, एक बच्चा अन्य बच्चों को पढ़ाएगा कि खुद पढ़ेगा, तो ये तो वैसे ही गलत हो जाए। उन्हें के प्रति स्नेही होने के नाते पर स्नेही नहीं हो सकते आप, ठीक है, इमोशनल नहीं, संवेगात्मक तो हो सकता है इसमें, इसने ही नहीं, क्योंकि आपके लिए सभी बच्चे समान हैं। उन्हें अतिरिक्त समय दिए जाने पर गलत, विद्यालय का समय ही पर्याप्त होता है। शिक्षक द्वारा अनुकूलित और प्रेरक निर्देशक, प्रेरक यानी मोटिवेशनल निर्देशन, डायरेक्शन तरीकों के उपयोग पर, ठीक है, तो ये आंसर सही होगा। सत्रह नंबर देखिए, अलग अलग सोच वाले पैटर्न उन बच्चों की पहचान करते हैं जो विकलांग हैं, डिसलेक्सिक हैं, सृजनात्मक हैं, प्रतिस्थायी हैं। तो विकलांग गलत, अलग अलग पैटर्न नहीं, डिसलेक्सिक सृजनात्मक है। तो जो अलग अलग पैटर्न के बच्चे होते हैं वो क्रिएटिव होते हैं, ठीक है, सारे बच्चे क्रिएटिव होते हैं, चाहे कोई किसी वर्क में क्रिएटिव होता है, कोई पढ़ने में, तो कोई दूसरा काम करने में, ठीक है। तो जो अलग अलग पैटर्न वाले बच्चे हैं वो पहचान है वो अलग अलग क्रिएटिविटी की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर एटीन, कक्षा में बच्चों को प्रेरित समझा जा सकता है, मोटिवेटेड समझा जा सकता है यदि वे अच्छी तरह से वर्दी पहन के स्कूल में आते हैं, इससे कोई लेना देना नहीं है, ठीक है, मोटिवेशन का। वे कक्षा में अनुशासन बनाए रखते हैं, जरूरी नहीं है जो क्लास बिल्कुल शांत रहती है वही मोटिवेटेड होती है। वे सभी उपस्थिति में नियमित है, इससे भी ज़्यादा लेना देना नहीं है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो लेना देना है मोटिवेटेड, वे शिक्षक से स्पष्टीकरण प्राप्त करने के लिए प्रश्न पूछते हैं, यानी कि टीचर और बच्चा आपस में एक्शन रिएक्शन करते हैं, चर्चा करते हैं, बच्चा भी प्रश्न पूछता है, ना कि सिर्फ शिक्षक व्याख्यान देता है, तो वो क्लास मोटिवेटेड समझी जाती है। तो ऑप्शन डी सही है। नाइनटीन देखिए, निम्नलिखित में कौन से समाजीकरण के गौण वाहक हो सकते हैं। देखिए ये फिर से आ गया, गौण मतलब द्वितीयक, ठीक है, मुख्य मतलब प्राथमिक और गौण मतलब द्वितीयक, ठीक है। तो परिवार और पास पड़ोस ये तो प्राथमिक होते हैं, तो ये हो नहीं सकता। विद्यालय और पास पड़ोस मैंने बताया था, विद्यालय निकटतम परिवार के सदस्य प्राथमिक हो जाएंगे, परिवार और रिश्तेदार प्राथमिक हो जाएंगे, तो सही आंसर होगा विद्यालय और पास पड़ोस। ऑप्शन नंबर ट्वेंटी, सॉरी प्रश्न नंबर ट्वेंटी देखिए, किसी प्रगतिशील कक्षा की व्यवस्था में शिक्षक एक ऐसे वातावरण को उपलब्ध कराकर अधिगम को सुगम बनाता है जो खोज को प्रोत्साहन देता है, नियामक है। तो देखिए बी देख लेते हैं, गलत है, कंट्रोलर तो गलत होगा, मैंने कहा शिक्षक कभी कंट्रोलर नहीं होता। समावेशन को हतोत्साहित करता है, निगेटिव वर्ड आ गया, ये भी गलत है। आवृत्ति को बढ़ावा देता है, ये भी गलत है। सही आंसर है खोज को प्रोत्साहन देता है। और जीन पियाजे का भी यही कहना है कि वो बच्चा अधिक सक्रिय होता है जो खोज को प्रोत्साहन देता है या खोज की जो परिवेश है उसमें खोजबीन करता है।
क्वेश्चन नंबर 21 देखिए, जीन पियाजे के अनुसार अधिगम के लिए निम्नलिखित में से क्या आवश्यक है। अभी मैंने बताया सेम क्वेश्चन है लगभग कि शिक्षार्थी के द्वारा पर्यावरण के लिए सक्रिय खोजबीन, यही सबसे सटीक आंसर है जीन पियाजे के अनुसार। ध्यान रखिए कि शिक्षार्थी के द्वारा पर्यावरण की सक्रिय खोजबीन, वयस्कों के व्यवहार का अवलोकन, ईश्वरीय न्याय पर विश्वास, शिक्षकों और माता-पिता द्वारा पुनर्बलन, सारे गलत हैं। 22 देखिए, बाल केंद्रित जो शिक्षा है या बाल केंद्रित, सॉरी यहाँ पे लिख लीजिए, ठीक है, बाल केंद्रित शिक्षा में शामिल है। बच्चों के लिए हस्तपरक गतिविधियां बिल्कुल सही है, बच्चों को एक कोने में बिठा देना गलत, निगेटिव कीवर्ड है। प्रबंध-, प्रतिबंधित परिवेश में, उम, मतलब अधिगम यानी कि प्रिवेंटेड जो, अ, एटमॉस्फेयर है उसमें लर्निंग, तो ये गलत है। बेगतिविधियां जिनमें खेल शामिल नहीं होती, गलत। खेल खेल में तो बच्चा सीखता है, ये स्टेटमेंट आपको अच्छे से पता होगा, तो डी तो वैसे ही गलत होगा, तो सही आंसर होगा बच्चों के लिए हस्तपरक गतिविधियां। 23 देखिए, बच्चों में ज्ञान की रचना करने और अर्थ का निर्माण करने की क्षमता होती है, ठीक है, इस परिप्रेक्ष्य में वे शिक्षक की भूमिका क्या है। जो बच्चे हैं उनमें ज्ञान की रचना करना और अर्थ निर्माण करने की क्षमता है, तो फिर शिक्षक की क्या भूमिका है ये पूछ रहा है। तालमेल बिठाने की गलत, संप्रेषण और व्याख्याता की ये प्राइमरी लेवल पे गलत है, मैंने बता दिया। निर्देशन की ये भी गलत है। सुगमकर्ता की, फैसिलेटर की या सुविधादाता की, ठीक है, सुगमकर्ता, सुविधादाता, फैसिलेटर, ठीक। 24 देखिए, सुरेश सामान्य रूप से एक शांत कमरे में अकेले पढ़ना चाहता है, जबकि मदन समूह में अपने मित्रों के साथ पढ़ना चाहता है। ये उनके किस में भिन्नता के कारण है? किस में भिन्नता? उसके मूल्यों में गलत, अभिक्षमता गलत, अधिगम शैली यानी जो सीखने का तरीका है उसमें अलग-अलग। कुछ बच्चे शांत तौर पर एकांत में सीखना चाहते हैं, उन्हें बड़ा अच्छा लगता है। कुछ लोग अपने समूह में डिस्कस करके सीखना चाहते हैं, तो ये उनके सीखने के तरीका, अधिगम शैलियों में पढ़ने के सीखने के तरीकों में अंतर को दर्शाता है, ठीक है। तो ऑप्शन सी सही होगा, परावर्तकता स्तर गलत है। लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, जब एक शिक्षक ये समझता है कि स्वाभाविक रूप से लड़के लड़कियों से अच्छे हैं, फिर वही बात आ गई, वो कह रहा है लड़के जो हैं ज़्यादा अच्छे हैं लड़कियों की अपेक्षा, ठीक है, तो लड़के अच्छे हो गए तो क्या हो गया यहाँ पे, जेंडर पक्षपात हो गया, तो आंसर क्या सही हो जाएगा, कुछ बताना ही नहीं है, जेंडर पक्षपात हो गया यहाँ पे, तो ए सी और डी सब सारे गलत हो गए। तो फिर आप जब कॉन्सेप्ट इस तरीके से याद रखेंगे अपने मन में और कीवर्ड को फाइंड करते रहेंगे तो आप अच्छे से आंसर्स को एलिमिनेट करके दे सकते हैं और आपको टाइम भी कम लगेगा। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों में भी इस वीडियो को शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।